बाड़ दोस्तों, हवे आपने पाटनू श्रवन करिए। पावानू ने कपडा मड़ी रहे। बाहर न मित्रों साथे रमवानी, कूदवानी, फरवानी मजा जती रही। अहीं पण एने सवना दिल जीती लिधा। एने कदी कोई काम बतावू न पड़े। वड़ी एकके एक काम भारे चीवर थी करी आपे। वासन मांजी ने अरिसा जिवा बनावी दे। फड़्यू ओसरी ने ओरडा वाडी ने चोखा चणक करी दे। अनाज सफाई मां कशी फरियाद न आवे। ताओ एवी बूम पड़ताज जी कहती ए हाजर थाए। एक वार घरनी बहार नो रस्तो साफ करता एने एक काट वालो सिकको जड़ी आवे। एने हात मां लईने एने निहाडे। ने खुशी अनुभवी। थोड़ी वार एने घसी जोयो पन उपर नी चोखी छाप देखाई नहीं। एने ए सिकको एना बूट मां मुकी दिधो। ज्यारे समय मड़े त्यारे सिककाने घसया करे। आम तो ए उजड़ो बनी गयो पन अंदर नो काट केमे करीने जाय नहीं। छता एने ए सिकका माटे ममता बंधाई गई। एने एने कालजी थी साच्वी राख्यो। ताओ ए एकवार घरना नौकरोंने नौक वातो करता सामभड्याक। आपना शहर मां बउद भिक्षुओ आवया छे। भगवान बुद्धनी भव्य मूर्ती तैयार करवा माटे दर्रेक घर माथी कीमती वस्तुओनू दान मिढवे छे। आपने त्या पण तेओ एक दिवस जरूर आवशे। आपने पण शक्ती प्रमाणे कई भेट आपीशू। ताओ ने विचार आवयो। हूंशू भेट आपीश। मारी पासे तो कई न थी। साचेज बिजे दिवस से एक बउद भिक्षुू ए वेपारी ने त्या दिवान खाना मा आवी ने सव ए एमने वंदन करया। भगवानी प्रतिमाने वात एमने रजू करी। खूनामा बेठेली नानी ताओ ए पन सव साथे एमनी वात सांबडी। पची अंदर जैने बधा पोतानी भेट लई आवया। बिक्षुूनी जोडी मा भात भात ना रत जडी तागी ना हता। एमा शेठानी ना सोना ना अने नौकरों ना रूपा ना घरेना नो धगलो थवा मांडेओ। आश्योब कार्यमा कईने कई आप्यानो सव ए संतोष अनुभव्यो। ताओ ए आखो फाडी ने जोया करिय। ने एनी आख मा जड़ जड़िया एनी पासे मात्र एक नानो सिक्को हतो। सव ज्यारे किमती वस्तुव आपता होय त्यारे पोते काट वाणो सिक्को आपे एतो किवु खराब लागे। एने थयूं आवी मोंगी भेट मरती होय त्या मारी मामुली भेटनी शीवी साथ। बधी वस्तुव जूडी मा भरीने बिक्षुए विदायली धी। पेला बिक्षुणी पाचर दोडी ने ताओ ए एमने उभा राख्याने कहिऊं। महराज मारी पासे एक सिक्को छे। ए भगवान मुद्धनी मूर्ती माटे धरू छू। बिक्षुए सिक्को हाथ मा लईने कहिऊं। तने आ सिक्को क्या थी म मड़ेओ। मने रस्तापर्थी जड़ेओ छे। मैं घसीने एने उजड़ो करेओ छे। आ सिक्को मने बहूच गमे छे। मैं एने जीवनी जेम साचवेओ छे। पन आवो गंदो काट वाड़ो सिक्को पवित्र मूर्ती माटे उप्योग मा न आवी शके। एम कहिने एमने सिक्को पाचो आप्यो ने ए चालता थया। पोतानी भेट नो औस विकार थवा थी एने खुबज दूख थय। अने ए रड़ी पड़ी। एने थय। भगवान मुधनी मूर्ती माटे आपवाने मारी पासे कशी मूल्यवान वस्तु न थी। हुँक येवी कम भागी छुँ ए निरूपाई बनी रही। अन्ते पिलो सिक्को एने मूट मा मूकी दिधो। खुणे खुणे थी भाद भातनी भेट लईने सव भिक्षुओ मत मा आवी गया। धर्म गुरुए आ बद्धा घरेना मूटी भठी मा नाखी ने ओगाडया। तैयार थैला प्रवाही रसने एक मूर्टा बीबा मा धाडी ने बुद्धनी मूर्ती तैयार करवा मा आवी। पण मूर्ती जोताज सव आश्चरे चकीत बनी गया। अरे आशुन आ मूर्ती ना मुख पर नाखुशी ना भाव केम छे। आ धातु मा बीबा मा के धातुनो रस तैयार करवा मा कई खामी रही गई लागे छे। सव चिंता तूर बनी गया। मठ ना वड़ाय पोताना सर्व शिश्यों ने एकत्र करया ने पूछिऊ। सव तमने भेट तो राजी खुशी थी आपी छे ने। कोईने फरज पाडवा मा आवी नथी ने। कोईनी प्रेम पूर्वक नी भेट नो अस स्विकार्यों नहतो। वड़ाय कहिं। आवा पवित्र कार्यामा जे कोई व्यक्ती जे कई आपे ते अणमोल भेट गणाए। जेनी पासे अड़लक संपती छे ते थोड़ा कीमती अलंकारों आपे। एना करता जेनी पासे संपती नथी। छता कईक आपे छे तेनू मुल् भगवान मुद्ने एवी व्यक्ती सवती वदू प्रिया छे। हाँ, ए भेट खरा रदय थी आपेली होवी जोईए। भगवानने चरणे धरावेली भेट नो अस्विकार करवा थी ए नाराज थाई छे। जल्दी जैने भेट मेडवी लावो। बिक्षुने पोतानी भू बोलावी, सवने आश्चर्य थाय। भिक्षुए ताउने शामाटे बोलावी हशे। भिक्षुए कहिऊं बेहन मारे तारी क्षमा मांगवानी छे। ए दिवसे में तारी भेट नो अस्विकार करयो हतो। पड़ आजे हुँ ए लेवा आवयो छिऊ। तारी भेट विना भेट वड़ी एवी ते केविक मुल्यवान हशे। त्या तो ते ओवे बूट मां साचवेलो पेलो काट वालो सिक्को खूब संकोत साथे भिक्षुँने चर्णे धर्यो। भिक्षुए ए स्मीत साथे स्विकारी ने एने आशिर्वाद आपया। बहुद भिक्षुए आ न नमणी ने भवे मूर्ती तैयार थाई हती। मूर्ती नु स्मीत भर्यु मूख। एना करूणा भर्या नयनो। एनो स्नेह भाव थी चमक तो चहरो जोईने सवे आनंद ने आश्चर्य अनुभव्या। ना नकलिताओ ना आनंद नो तो पार ना हतो। चीन देशनी एक वार पर थी।